नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले PES versus ISL के बीच की जो मैच है उसकी, उसके बारे में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैच के डिटेल्स के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में, हेड टू हेड के बारे में, दोनों टीमों के प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेंगे उसके बारे में। उसके बाद मैं आपको कुछ प्लेयरों के स्टैट्स भी दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। आखिर में ऑफकोर्स मैं आपको तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स भी दिखाऊंगा, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों जीत सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि किसी तरह का अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मैच के डिटेल से। मैच है पाकिस्तान प्रीमियर लीग की पेशावर ज़ाल्मी वर्सेस इस्लामाबाद यूनाइटेड के बीच की, यानी PES versus ISL के बीच। इस सीरीज की पांचवी मैच है दोस्तों। वही अगर बात करें डेट और टाइमिंग की यहाँ पे, तो यहाँ पे थर्टीन मतलब तीस जनवरी को दोपहर को ढाई बजे, यानी आज ही ढाई बजे मैच होने वाला है। वेन्यू की अगर बात करें तो नेशनल स्टेडियम कराची का दोस्तों। अगर आप ये मैच लाइव देखना चाहते हैं तो ज़रूर देख सकते हैं। लाइव स्ट्रीमिंग आप सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पर देख सकते हैं, यानी सोनी स्पोर्ट्स के सभी चैनलों पर ये किसी भी चैनल पर आप ये मैच देख सकते हैं। अगर बात करें पिच रिपोर्ट की तो यहाँ पे सभी के लिए कुछ ना कुछ है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे बैटिंग अगर आप अच्छे से करेंगे तो बैटिंग को भी ये पिच हेल्प कर सकती है। बॉलर्स अगर अपनी राइट एरियाज में गेंदबाजी करें तो फास्टर को भी मदद है, और यहाँ पे स्पिनर भी एक महत्वपूर्ण रोल अदा कर सकते हैं अगर वो गेंदबाजी अच्छे से करे तो। वही अगर बात करें तो टॉस जीतने के बाद जो भी पहले गेंदबाजी करेगा वो उसके लिए थोड़ा अच्छा रहेगा दोस्तों, उसको ज़्यादा अच्छी मदद मिल सकती है। अगर बात करें तो इस ग्राउंड पे एवरेज को टोटल स्कोर है एक सौ पैंसठ का। अगर बात करें लास्ट पांच मैचेस इन दोनों टीमों की परफॉर्मेंस किस तरह से रहा है तो सबसे पहले बात करेंगे आईएसएल की, loss loss win win win. जी हाँ दोस्तों, उन्होंने लास्ट पांच मैचेस जो खेले उसमें तीन बार विन किया है और दो बार लॉस हुआ है उनको। अगर PES की बात करें तो उनका परफॉर्मेंस कुछ इस तरह से रहेगा, हो मतलब इस तरह से था, डब्लू मतलब विन, लॉस, win win loss, यानी इन्होंने भी कुल लास्ट जो पाँच मैचेस खेले उसमें इनके भी तीन विन है और दो लॉस है। सिर्फ इतना ही फ़र्क है दोस्तों, आईएसएल ने शुरुआत में ही दो लॉस कर लिए, लेकिन इन्होंने नंबर दो और नंबर फाइव मैच लॉस किया, बाकी सभी मैच उन्होंने दोनों ने जीते। अब इन दोनों के बीच के हेड टू हेड के बारे में अगर बात करें तो देख सकते हैं दोस्तों, मैच अभी तक इन दोनों के बीच चार प्ले मैच खेले गए हैं, जिसमें से PES ने तीन मैचेस जीते तो ISL ने एक ही मैच जीता है। तो जैसे कि हमने लास्ट पांच परफॉर्मेंस देखे उसमें तो दोनों की टक्कर सेम थी दोस्तों, लेकिन यहाँ पे ISL थोड़ी पीछे पड़ती नज़र आ रही है। एक ही विन किया उन्होंने इनके PES के खिलाफ और PES ने तीन विन किए। अब बात कर लेते हैं प्रोबेबल इलेवन दोनों की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पेशावर जालमी की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। Tom Kohler, Yasir Khan, Haider Ali, Shoaib Malik, Hussain Talat, S Rutherford, Ben Cutting, Sohail Khan, Pat Brown, Usman Qadir और एस गुल। इस तरह से रह सकती है प्रोबेबल इलेवन या फिर प्रेडिक्टेड इलेवन पेशावर जालमी की। अब बात करते हैं इस्लामाबाद यूनाइटेड की प्रोबेबल इलेवन, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। एलेक्स हेल्स, रह R Gurbaz, P Paul Stirling, Azam Khan, Asif Ali, Shadab Khan, F Ashraf, Hasan Ali, Mohammad Wasim, Mohammad Musa और जाहिर खान। तो इस तरह से रह सकती है प्रोबेबल इलेवन या फिर प्रेडिक्टेड इलेवन इस्लामाबाद यूनाइटेड की। अब मैं कुछ प्लेयरों के स्टैट्स आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों, जिससे कि आपको अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, मदद हो जाएगी जिस आ, अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में। तो सबसे पहले हमारे हॉट पिक्स है शोएब मलिक। जी हाँ दोस्तों, लास्ट मैच उन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त खेला था। He played he role quite well the run chase against Quetta Gladiators to give his side five wickets win. He scored unbeaten 48 in 32 balls. जी हाँ दोस्तों, लास्ट मैच में इन्होंने अपने टीम को जिताने के लिए काफ़ी बढ़िया पारी खेली थी। बत्तीस गेंदों में अड़तालीस की पारी खेली थी, जिसमें उन्होंने चार छक्के लगाए थे दोस्तों, और काफ़ी ज़रूरत थी तब उन्होंने ये चार छक्के लगाए थे और अपनी टीम को जिताया था। आसिफ अली जो अगले हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों, काफ़ी ज़बरदस्त हिटर है दोस्तों, इस आ, मतलब टीम के के लिए काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस करते हैं, हर बार पावर इनमें काफ़ी ज़्यादा है, पावर हिटिंग करते हैं, तो इसीलिए इनको मैंने हॉट पिक्स में रखा है। काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, ज़रूर आप इनको भी लेने की कोशिश करें कीजिएगा। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों, हुसैन तलत है। Against the Quetta Gladiators he scored Fifty two run in twenty nine ball which is include five four and two six. जी हाँ दोस्तों, इन्होंने जो लास्ट मैच खेला था क्वेटा ग्लैडिएटर्स के खिलाफ, इन्होंने उनमें उनतीस गेंदों में बावन रनों की पारी खेली थी, जिसमें पाँच फोर और दो सिक्स शामिल थे। तो इसीलिए इनको मैंने हॉट पिक्स में रखा है। अगले जो है Shadab Khan, he pick nine wickets in and ninety four run score previous edition. जी हाँ दोस्तों, पिछले साल इसी मतलब पाकिस्तान प्रीमियर लीग में उन्होंने अपने बल्ले से और गेंद से दोनों से अच्छा परफॉर्मेंस किया था। और बल्ले से उन्होंने चौरानवे रन बनाए थे और गेंदबाजी में उनको नौ विकेटें मिली थी। तो ये भी हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। अगले हमारे हॉट पिक्स है उस्मान क़ादिर, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों। इन्होंने भी आ, अच्छा स्पेल डाला था अगेंस्ट क्वेटा ग्लैडिएटर्स के बीच। इन्होंने चार ओवर में सिर्फ बीस रन दिए थे दोस्तों और साथ ही साथ दो विकेट्स भी हासिल किए थे। तो इसीलिए ये भी हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों। अगले जो है हसन अली है, he had good last edition with the ball where he got thirteen wickets in ten ten matches and economy is six point seven five, also scored seventy six run in just four inning. जी हाँ दोस्तों, इन्होंने लास्ट एडिशन जो पिछला आ, पाकिस्तान प्रीमियर लीग का पिछला जो टूर्नामेंट हुआ था, इसमें काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी की थी और सिर्फ दस मैचेस में तेरह विकेट्स भी लिए थे और साथ ही साथ इनको चार, इन्होंने इकोनॉमी अगर देख सकते हैं तो छः पॉइंट पिचहत्तर की ही दी थी। और सबसे बड़ी बात तो ये है, चार ही मैचेस में इनको बैटिंग आई थी जिसमें भी उन्होंने छिहत्तर रन बनाए थे। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे इनको भी हॉट पिक्स में रखा है। अगर बात करें टॉम कॉलर की, against Gladiators he score twenty two run from sixteen ball which include three four and one six. जी हाँ दोस्तों, छोटी पाकरी खेली थी लेकिन शुरुआत काफ़ी अच्छी करके दी थी अपनी टीम को। सोलह गेंदों में बाईस रन बनाए थे जिसमें तीन फोर और एक सिक्स शामिल था। तो ये भी हमारे एक हॉट पिक्स है दोस्तों, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इन्हें अपने टीम में लेने की कोशिश कीजिएगा। चलिए अब चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और देख लेते हैं तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जीत सकते हैं। तो जैसे कि हम ड्रीम इलेवन के ऐप पे आ चुके हैं, मैं आपको पहले मैच को हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। ये वो मैच है जिस पर आपको क्लिक कर लेनी है दोस्तों, और आपने अब तक यहाँ पे टीम नहीं बनाई तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा। मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा। चलिए माई टीम पर क्लिक कर लेते हैं, देख लेते हैं। पहली टीम को एडिट करके बता देता हूँ मैं आपको। तो सबसे पहले मैंने कीपिंग में टी कोल्हेर को लिया है, बाकी किसी और को नहीं लिया है। बैटिंग की अगर चलते हैं तो बैटिंग पे मैंने शोएब मलिक को ऑफकोर्स रखा है, एलेक्स हेल्स को भी रखा है और हसन अली को भी रखा है। तो इस तरह से तीन बल्लेबाज है मेरे पास और तीनों अच्छे खासे बल्लेबाज है, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं। चलिए ऑलराउंडर्स पर चलते तो यहाँ पे भी मेरे पास तीन ऑलराउंडर्स है। एच तलत को मैंने लिया है, एस खान को लिया है और दूसरे एस खान को भी यहाँ पे मैंने लिया है। हाँ, परफॉर्मेंस इनका पहली मैच में अच्छा नहीं था, लेकिन फिर भी हमको इनको लेना है दोस्तों, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, तो ज़रूर आप इनको ले सकते हैं। चलिए दोस्तों, अगर गेंदबाजी की बात करें तो मैंने सबसे ज़्यादा ऑप्शन यहाँ पे रखे हैं, चार गेंदबाजों को साथ मैं इस टीम में जाने वाला हूँ। एच अली के साथ भी जाने वाला हूँ। उसके बाद जेड खान को मैंने ले लिया है, एस गुल को मैंने लिया है और यू कोदिर को भी इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से चार गेंदबाजों को मैंने इस टीम में लिया है दोस्तों। चारों अच्छे खासे गेंदबाज है और आपको अच्छे खासे विकेटें लेके दे सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं एलेक्स हेल्स को बनाया, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, हम सबको पता है, ओपनिंग के लिए आते हैं और अच्छे खासे शॉट्स खेल सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया और एस खान यानी शादाब खान को वाइस कैप्टन बनाया। ये काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है और इनके स्टैट्स भी हमने देखे काफ़ी बढ़िया थे। तो एक बार टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने के कीपिंग में टी कोल्हेर को लिया है, इसके अलावा किसी और कीपर को नहीं ले रहा हूँ। अगर बात करें बैटिंग में मैंने शोएब मलिक को लिया है, एलेक्स हेल्स को लिया है और एच अली को लिया है। ये अगर बात करें ऑलराउंडर्स में तीन ही ऑलराउंडर्स के मैं साथ जा रहा हूँ, एस खान, एच तलत और दूसरे एस खान। अगर बात करें गेंदबाजी में भी मेरे पास चार गेंदबाज है, जेड खान को मिला है, मैंने ले लिया है, एस गुल को लिया है, एच अली को लिया है और क्यू यू कौदिर को इस टीम में शामिल कर किया है। तो इस तरह से पहली टीम हमारी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है और अच्छी खासी संतुलित टीम लग रही है, तो ज़रूर आप इस तरह से टीम बना सकते हैं। फ़ायदा आपको हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है। तो इस टीम को मैं ज़रूर कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो बेटर रहेगा, लेकिन स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी है। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने इस टीम का कैप्टन एलेक्स हेल्स को बनाया और शादाब खान को वाइस कैप्टन बनाया। आप उल्टा भी कर सकते हैं दोस्तों, एलेक्स हेल्स को वाइस कैप्टन और शादाब खान को कैप्टन भी बना सकते हैं, दोनों के दोनों बेस्ट है। ज़रूर आप इन दोनों को अपनी टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। या फिर आपके पास एक और ऑप्शन है दोस्तों, शोएब मलिक जो अच्छे फॉर्म में लगे पहले ही मैच में, तो इनको भी आप ज़रूर कैप्टन बना सकते हैं। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। दूसरी टीम में मैंने आर गुरबाज को कीपिंग में लिया है, बाकी किसी और कीपर को नहीं ले रहा हूँ। बैटिंग पर चलते तो फिर से बैटिंग में दो तीन बैट्समैन है, ऑफकोर्स शोएब मलिक है, एलेक्स हेल्स है और और पॉल स्टर्लिंग को मैं ले, स्टर्लिंग को मैंने इस टीम में ले लिया है, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन तीनों को ले सकते हैं। ऑलराउंडर्स पर चलते हैं तो आप देख सकते हैं एच तलत को लिया है, एस खान को लिया है, फिर से शादाब खान और यम वासिम को भी इस टीम में शामिल कर लिया है। ये भी अच्छे खासे प्लेयर है, तो ज़रूर आप इनको एक हाथ टीम में तो ज़रूर ले सकते हैं। चलिए गेंदबाजी की बात करें तो फिर से चार गेंदबाज है, एच अली, मर्चेंट डी लैंग को मैंने ले लिया है इस बार, अगर बात करें एस गुल भी है मेरे पास और चौथे यू कौदिर को भी इस टीम में मैंने शामिल कर लिया। तो इस तरह से चार गेंदबाज है, चारों अच्छे खासे हैं, ज़रूर आप इन चारों को अपने टीम में लेंगे तो फ़ायदा हो सकता है। एक बार कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं, पहले ही बताया था आपको शोएब मलिक को कैप्टन आप कहीं ना कहीं ज़रूर बना सकते हैं, तो उनको कैप्टन बना लिया है। वही अगर वाइस कैप्टन की बात करें तो मैंने इस टीम का वाइस कैप्टन बनाया आर गुरबाज को। जी हाँ दोस्तों, ये भी अच्छे खासे बैटिंग कर सकते हैं और अच्छे खासे कीपिंग भी करते हैं, तो ज़रूर आप इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने इस टीम में कीपिंग में चेंज कर लिया है, आर गुरबाज को लिया है, बाकी किसी और कीपर के साथ मैं नहीं जाने वाला हूँ। बैटिंग में भी मैंने चेंज कर लिया है, शोएब शोएब मलिक को लिया है, पॉल स्टर्लिंग को लिया है, एलेक्स हेल्स को लिया है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो मेरे पास फिर से तीन ऑलराउंडर है, एम वासिम, एम वासिम, एस खान। फिर से एक बार बता देता हूँ, ऑलराउंडर्स में एच तलत को लिया, एस खान को लिया और एम वासिम को लिया। गेंदबाजी में मैं फिर से चार गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं मर्चेंट डी लैंग काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है दोस्तों। इन्होंने पिछले कुछ दिनों पहले अबू धाबी टी टेन में काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया था। एस गुल को लिया, एच अली को लिया और यू कौदिर को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है दोस्तों। ज़रूर कहूँगा इस टीम को आप ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर टीम मुझे ये लग रही है, तो ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। साथ ही साथ अगर आपको कहूँ कि क्या आपको बता दूँ कि यहाँ पे मैंने कैप्टन बनाया एस मलिक को, मतलब शोएब मलिक को, और आर गुरबाज को मैंने वाइस कैप्टन बनाया। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं। फिर से कहूँगा दोस्तों, इस, इस टीम को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। ग्रैंड लीग आप जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर हो सकती है। चलिए इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तीसरी और आखिरी टीम में मैं दो कीपर के साथ जा रहा हूँ और पहली और दूसरी मैच में जिनको मैंने लिया था उन दोनों को यहाँ पे ले रहा हूँ। अभी कामरान अकमल को इसीलिए नहीं ले रहा हूँ दोस्तों, जब तक प्लेइंग इलेवन यहाँ पे हमें पता नहीं चलती है तब तक मैं आपको काम कामरान अकमल को लेने की सलाह नहीं दूंगा, क्योंकि ये दोनों कीपर ज़्यादा लोगों ने लिए है, तो इसी इसीलिए मैं यहाँ पे इन दोनों के साथ जा रहा हूँ। आर गुरबाज और टी कोहलर को ही मैं लेने वाला हूँ, उसके अलावा किसी कीपर को अभी फ़िलहाल नहीं लूँगा। बैटिंग पर चलते तो शोएब मलिक है, एलेक्स हेल्स है और तीसरे जो है एच अली को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से तीनों गेंदबाज भी, माफ़ कीजिएगा, तीनों बल्लेबाज भी काफ़ी बढ़िया है। हम सबको पता है एलेक्स हेल्स और शोएब मलिक के बारे में, और एच अली भी अच्छी खासी बल्लेबाजी कर सकते हैं। ऑलराउंडर्स पर चलते तो तीन ऑलराउंडर है। बेन कटिंग को अब तक एक भी टीम में हम नहीं ले पाए थे, इनको मैं ज़रूर इस टीम में लूँगा क्योंकि अच्छे खासे बल्लेबाजी भी कर सकते हैं और अच्छी खासी गेंदबाजी भी कर लेते हैं। और अभी आ, मेरे ख्याल से बिग बैश लीग में खेल रहे थे तो अच्छा फॉर्म था उनका, तो ज़रूर आप इनको ले सकते हैं। हाँ, पहली मैच में ज़रूर परफॉर्मेंस थोड़ा कम है, लेकिन प्लेयर अच्छे दोस्तों, ज़रूर आप इनको ले सकते हैं एक आध टीम में। एच तलत और एस फिर से शादाब खान को मैंने यहाँ पे ले लिया है। अगर देख सकते हैं तो तीनों अच्छे खासे ऑलराउंडर है, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे तीन ही गेंदबाज है। एच अली को लिया, मर्चेंट डी लैंग को लिया है और अगर देख सके तो पी ब्राउन को यहाँ पे शामिल कर लिया है। एक आध टीम में आप इनको भी ले सकते हैं क्योंकि ये अच्छे प्लेयर है, गेंदबाजी अच्छी कर सकते हैं, ज़रूर आपको अच्छा पॉइंट दे सकते हैं। हालांकि पहले मैच में इनका परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन है, लेकिन प्लेयर काफ़ी बढ़िया है और अच्छे टैलेंटेड प्लेयर है, तो ज़रूर आप इनको एक आध टीम में शामिल कर सकते हैं। चलिए दोस्तों कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया है, एच तलत को वाइस कैप्टन बनाया और शादाब खान को मैंने कैप्टन बनाया। दोनों की दोनों बढ़िया है दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। चलिए एक बार टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो कीपर को लिया है, टी कोल्हेर को भी लिया है और आर गुरबाज को भी यहाँ पे शामिल कर लिया है। इसके बाद मैंने बात, मैंने तीन बल्लेबाज लिए, शोएब मलिक, एलेक्स हेल्स और एच अली। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो बेन कटिंग को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाए थे, उनको ले लिया है, एच तलत को लिया है और शादाब खान को लिया है। गेंदबाजी में ऑफकोर्स मर्चेंट डी लैंग है, एच अली है और पी ब्राउन को इस बार टीम में शामिल किया है। ये भी अच्छे खासे गेंदबाज है, ज़रूर आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, ज़रूर आप इनको एक आध टीम में ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। इस टीम को भी मैं ज़रूर कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए और स्मॉल लीग के लिए, दोनों के लिए ट्राई कीजिएगा दोस्तों। अच्छी टीम है, थोड़ी रिस्की ज़रूर है लेकिन टीम अच्छी है दोस्तों, ज़रूर आप इस टीम को ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। और आपको ज़रूर मैं एक सलाह देना चाहूँगा दोस्तों कि एक टीम की एक मैच ही हुई है, दूसरी टीम की अभी तक एक भी मैच नहीं हुई, तो जब तक प्लेइंग इलेवन पूरी तरह से हमें समझ में नहीं आ जाए तब तक लीग लगाइएगा मत दोस्तों। जब प्लेइंग इलेवन घोषित हो जाएगी और आपको पता चल जाएगा, मैं अपने टेलीग्राम पे डालता रहता हूँ किसको ड्रॉप किया गया है, किसको आपको उनकी जगह पे लेना है, उस वो देख लीजिएगा, उसके बाद लीग लगाइएगा दोस्तों। हाँ, बड़ी लीग लगा ज़रूर लग, तीनों टीमों पे लगा सकते हैं, लेकिन तब तक रिस्क मत लीजिएगा क्योंकि थोड़ा रिस्की टीम है, क्योंकि एक की एक ही मैच हुई है और एक की एक भी मैच नहीं हुई। तो उसके बाद लीग लगाइएगा दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तब तक थोड़ा सोच समझकर ही इन्वेस्ट कीजिएगा। दूसरी बात है दोस्तों कि मैंने इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन जैसे कि आपको बता देता हूँ, शादाब खान को बनाया और एच तलत को बनाया। एक ने तो अभी तक अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर लिया है दोस्तों, लेकिन एक अभी तक मेरे ख्याल से मैच नहीं खेले हैं, तो ज़रूर आप देख सकते हैं। तो मैंने अच्छे खासे कैप्टन और वाइस कैप्टन ज़रूर बनाए, लेकिन फिर भी लास्ट जब प्लेइंग इलेवन आएगी तब मैं आपको ज़रूर चेंजेस करके दिखाऊंगा। काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ज़रूर फिर से कहूँगा इस टीम को भी ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, दोनों के लिए अच्छी टीम है। आ, मैं जो भी बताता रहा हूँ, मतलब बताया आपको कि रिस्क मत लीजिएगा, ये आपके लिए है दोस्तों, क्योंकि आपको आपके पैसे वेस्ट नहीं होने चाहिए, इतना ही मेरा सोचना है। तो I hope आपको आ, समझ में आ गया होगा कि मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूँ। तो काफ़ी बढ़िया टीम है, फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, आपको अगर इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस लग रहे हैं करने हैं या फिर कैप्टन और वाइस कैप्टन मेरे सही नहीं लग रहे तो ज़रूर आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। काफ़ी अच्छी और संतुलित टीमें बनी है। I hope आपको ये तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। और अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। और चैनल को अगर आप तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि सी ऐसे ही वीडियो अच्छे अच्छे आप तक पहले पहुंच सके। और, और एक बार फिर से ज़रूर बताऊंगा दोस्तों, मैंने डिस्क्रिप्शन में अपने टेलीग्राम की लिंक दी है, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन कर लीजिए, ताकि कि कुछ भी चेंजेस होते हैं मैच के बारे में कुछ भी अपडेट मिलते हैं तो मैं आपको ज़रूर बता सकूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।